हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है फिर एक बार PAWAR SEAT COVERS में। तो आज हम देख रहे हैं Honda Hness CB350 का सीट मॉडिफिकेशन करने वाले हैं और गाड़ी लेके सिर्फ एक दिन ही हुआ है और दूसरे दिन अपने शॉप पे आए हैं सर सीट मॉडिफिकेशन के लिए। और सर ने यूट्यूब पे गाड़ी ख़रीदने के पहले ही देखा था अपना यूट्यूब पे वीडियो, तो उन्होंने कुछ भी इंतज़ार नहीं किया और गाड़ी लेके दूसरे दिन ही अपने शॉप पे आए हैं। तो अभी बकेट सीट बनाने वाले हैं, तो पूरी जो रचना है, नीचे का स्ट्रक्चर है, वो हम बना रहे हैं। अभी उसके ऊपर आएगा ये एच डी फोम बकेट के अनुसार, क्योंकि उनको ये बाइक पे घूमना है और राइड भी करनी है, तो दूर दूर जहाँ राइड होगी तो उनको ये प्रॉब्लम नहीं आना चाहिए। तो उसकी वजह से ही बाद में करे क्या अभी करे क्या, तो यही सोच के वो अपने शॉप पे आए हैं। और ये बहुत ही अच्छा वीडियो है, पूरा आप देखिए तभी तो आपको समझ में आ जाएगा हम कैसे काम करते हैं। और बकेट लगाने के बाद जो एक्स्ट्रा पीस है वो सब हम काट रहे हैं प्रॉपर तरीके से। अभी जो एक्स्ट्रा पीस है काटने के बाद हम सीट लगा के देखेंगे और सर को हम बैठने को भी बोलेंगे। अभी सीट लगाए हमने, कैसा लग रहा है क्या लग रहा है वो सब चेक कर रहे हैं। सीट लगाने के बाद हमको ऐसा लगा कि सीट प्रॉपर तरीके से रेस्ट हो जाएगा, जो बेस है मेटल बॉडी के नीचे उसके ऊपर, पर वो थोड़ा सा पीछे आ रहा था इसलिए पीछे से हमने पकड़ लिया है, आप देख सकते हो। और चेक कर रहे हैं अभी हम कि फिनिशिंग कैसी आई है और क्या प्रॉब्लम हो रहा है। उसके बाद सिर्फ हम अभी हाइट देखने वाले हैं, हाइट और कंफर्ट थोड़ा सा चेक करने वाले हैं, क्योंकि होंडा एन एस का जो पीछे वाला सीट है उसको ही तीन नट्स होते हैं, उसको ही वो फिक्स हो जाता है। इसलिए हमने सोचा कि फ्रंट वाला ही सीट लगा देंगे और जो बैक वाला सीट हो जाएगा रेडी तो उसके बाद ही वो सब लगा देंगे। अभी तो सर ने पूरा चेक किया तो उनको कुछ इशू नहीं लग रहा। तो हम अभी पीछे का भी सीट का ब्रॉड करने वाले हैं काम, वो भी थोड़ा सा प्रॉपर तरीके से कंफर्टेबल बनाने वाले हैं। ये देखो सस्पेंशन देखो मैं दिखा रहा हूँ। उसके बाद हमने बैक वाला सीट लिया है और वो अभी कैसे बैठेगा और उसका मॉडिफाई भी हम करने वाले हैं। फ्रंट वाला सीट को ज़्यादा टाइम नहीं लगता, पर थोड़ा सा पीछे वाला सीट है उसको थोड़ा सा टाइम लगता है। अभी सेंटर मार्किंग कर लिया है हमने।
ये देखो सेंटर जिधर जिधर सेंटर मार्किंग है वो प्रॉपर तरीके से उसकी फिनिशिंग आ जाएगी। और सर ने जो कवर भी चॉइस किया है, जैसे कंपनी का था वैसे ही उन्होंने चॉइस भी की है, वो भी मैं दिखाने वाला हूँ आपको, तो वीडियो में बने रहे। अभी देखो जो एक्स्ट्रा पीस है वो हम सब लगा रहे हैं, क्योंकि ब्रॉड सीट होना चाहिए, जो पीछे आदमी बैठेगा उसको सॉफ्ट और कंफर्ट दोनों में मिलना चाहिए। जो जो क्यूरी लग रही है हमें वो हम जगह भी सॉल्व करते हैं, क्योंकि सर इतने दूर से आए हैं तो उनको बैठना तो चाहिए, क्योंकि कम से कम ये इस काम के लिए चार घंटा तो लगता ही लगता है। उसके बाद आप देख लो कैसे हम चाम्पर मार रहे हैं नीचे से, जो जो हमें लग रहा है नहीं सीट को नहीं होना चाहिए वो सब हम काट रहे हैं प्रॉपर तरीके से। उसके बाद हमने ये शेप बनाया है, आप देख सकते हो, कंफर्ट भी दिख रहा हो। ये हम अटैच कर रहे हैं इस टाइप से, इसका फिटिंग होता है, किधर कम ज़्यादा हो रहा है क्या हो रहा है वो सब हम चेक कर रहे हैं। ये देखो आप कैसे मैं दिखा रहा हूँ, और कंफर्ट भी बार बार वही दिखा रहा हूँ। प्रॉपर वो सेट बैठने के बाद हमने सीट बाइक को लगा दी है फाइनली, और ये फाइनल फिनिशिंग है इसकी। सर को हमने बोला कि आप राइड मार के आ जाओ, तभी तो आपको कंफर्ट महसूस हो जाएगा, और जो प्रॉब्लम है आपको लग रहा होगा कोई तो वो झट से बता दो, वो हम इधर ही सॉल्व कर देंगे। और राइड मारने के बाद सर ने बोला कोई प्रॉब्लम नहीं है, एकदम परफेक्ट काम हुआ है, आगे पीछे कुछ मत करो, इसी को फाइनल करो और इसको ही कवर एकदम ब्राउन कलर में जैसे कंपनी का था, और जो उसकी स्टिचिंग है वो सिर्फ एकदम सिल्वर कलर में कर दो, और वो भी हमने एकदम फिनिशिंग में और प्रॉपर तरीके से ये की है। अभी मैं दिखा दूंगा, ये देखो आप, सब हमने एकदम कंफर्ट और जो जो कस्टमर को प्रॉब्लम था वैसे ही हमने काम किया है। पीछे का भी हमने बकेट किया है सीट, और फ्रंट का भी हमने एकदम प्रॉपर तरीके से बकेट किया है। और ये स्टेपलर फिटिंग का काम चालू है।
और सर ये काम होने के बाद दूसरे दिन भी आए थे बताने के लिए कि काम बहुत अच्छा हुआ है, मुझे अभी कोई प्रॉब्लम नहीं आ रही है गाड़ी चलाने में। और उसकी फाइनल फिनिशिंग भी दिखा देता हूँ मैं एक बार, एकदम प्रॉपर तरीके से इसकी फिनिशिंग आई है। और ये काम हमारे कस्टमर को तो बहुत अच्छा लगा, आपको कैसे लगा ज़रूर कमेंट बॉक्स में बताइए। और वीडियो अच्छा लगा तो ज़रूर लाइक शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। Thank you so much. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.